हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो आज मैं आप सब को मेरी गोल की मिट्टू एंद येलो मैंगो पढाऊंगी और समझाऊंगी, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं मिट्टू एक पैरट थी, ग्रीन पैरट एक ग्रीन कलर की पैरट विद ए रेड बीग और उसकी एक बीग का मतलब होता है ये, इसको हम बोलते हैं बीग, ठीक है? उसकी ये रेड कलर की चोच थी One day, मिट्टू was flying, एक देन मिट्टू मतलब उर रही थी, flying का मतलब होता है उरना, उर रही थी He loved to fly, उसको उरना बहुत पसंद था He looked down, उसने नीचे देखा He saw a big yellow mango on a tree उसने देखा कि एक बड़ा सा यलो कलर का mango एक पीर पे था मिट्टू like mangoes, मिट्टू को mangoes बहुत पसंद था मिट्टू ने बोला, I want to eat that yellow mango, he said उसने बोला कि मुझे वो yellow color का mango खाना है He flew down to the tree, वो नीचे उरके उस पेर पे आया Cow cow go away, मतलब एक आवाज आई Cow cow go away, मतलब go away का मतलब इधर से चली जाओ दूर This is my tree, said a voice ये मेरा पेर है, एक आवाज ने बोला, मिट्टू looked up, मिट्टू ने उपर देखा He saw a big black crow, उसने क्या देखा? उसने एक बड़ा black color का crow याने के कववा देखा Cow cow go go, उसने फिर बोला Cow cow go go, दक्रो शाउटेट दक्रो ने चिल्ला चिल्ला के बोला कि Cow cow इधर से चली जाओ मिट्टू को बोला He had a very loud voice, उसका आवाज बहुत जोर से था, बहुत जोर था उसके आवाज पे मिट्टू was afraid of the crow, मिट्टू तो डर गया उस crow को देखके He flew away, मिट्टू उडगई मिट्टू saw a red balloon मिट्टू ने क्या देखा? एक red color का balloon देखा It was under a tree वो एक पेर के नीचे था He had an idea उसको एक idea आया He picked up the red balloon उसने red balloon को pick कर लिया उठा लिया He was careful not to burst it वो एकदम साबधानी से उसको पकरा हुआ था ताकि वो burst मतब फट ना जाए He flew to the mango tree वो फिर से उड़के उस mango tree पे गया जिस पेर में वो कवा रहता था The crow was sitting on the tree वो crow अभी भी बैठा था उस पेर पे मिट्टू went behind the tree मिट्टू ने क्या क्या मिट्टू उस पेर के पीछे चली गई He picked the balloon which is red big उसने क्या क्या उसने balloon को अपने बीग से यानि की चोच से उठा दिया Pop the balloon burst Pop करके आवाज आया वो balloon burst हो गया यानि की food गया It made a loud noise और बहुत चोच से आवाज आई balloon food में की Cow said the crow वो crow ने cow किया And he fell off the tree वो पेर से नीचे गिर गया Cow cow a big gun is after me See the crow तो cow cow बोलके Cow way ने सोचा कि उसके पीछे कोई बंदूग चल रही है इसलिए उसको डर लग गया और उसने ऐसा बोला He flew away वो उड़ गया Cow way ठीक है He never came back to the tree वो कभी और उस पेर पे नहीं आया मिट्टू came to the tree मिट्टू फिर उस पेर पे आई He ate the big yellow mango उसने उस बड़े yellow color के mango को खाया Yummy yummy what a nice mango he said उसने बोला कि yummy yummy ये तो बहुत अच्छा mango है He was very happy वो बहुत खुश था Clever मिट्टू तो आप लोगों ने देखा मिट्टू बहुत चालाक निकली और उसने कैसे चालाकी से कववे को पेर से भगा डाला ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही Bye Bye मिलते हैं नेक्स वीडियो पे झालाकी